हमें वक्त कह रहा है कि तुम कहो मोदी तुझे सलाम। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं INGLE AND SONS और आज इस वीडियो में हम थोड़ी सी हटके बात करेंगे। आप देख रहे हैं कि रूस यूक्रेन वार चल रहा है। रूस यूक्रेन वार का एक ही मुद्दा है कि यूक्रेन नाटो देशों में ना जाए, ऐसा रूस चाहता है, और यूक्रेन चाहता है कि वो नाटो देशों में जाए क्योंकि उसको भी अपनी सुरक्षा की चिंता है और रूस को भी अपनी सुरक्षा की चिंता है। इसलिए इन दोनों भाइयों के बीच में लड़ाई हो रही है। इस बीच में बहुत ही बड़ी खबर आई है। यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन ये कह रहा है कि भारत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सीधे सीधे रूस यूक्रेन वार में इंटरफेयर करे और इस वार को रोकने की कोशिश करे। पूरी दुनिया में एक ही ऐसी शक्ति है, एक ही ऐसा शख्स है जो इस युद्ध को रोक सकता है और उनका नाम है प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी और वो देश है भारत। और जब ये न्यूज मैं सुन रहा था तो मुझे बिल्कुल वो दिन याद आया जब पंडित जवाहरलाल नेहरू कश्मीर के मुद्दे को लेकर यूएनओ में गए थे और वहां पर उन्हें वापस कर दिया गया था। और वो दिन देखिए और आज का दिन देखिए, उस समय कश्मीर के मुद्दे पर यूएन ने हमें वापस कर दिया था और आज जबकि सारे देश धराशायी हो गए हैं, कोई भी रूस के साथ बात करने के लिए तैयार नहीं है, किसी की भी हिम्मत नहीं है, ऐसे स्थिति में, ऐसे कंडीशन में यूएनओ भारत को कहता है कि आप इस लड़ाई को रोक सकते हैं। तो आप ये समझ लीजिए भारत की छवि दुनिया के सामने क्या है और भारत के जो प्रधानमंत्री है उनकी इज्जत दुनिया के सामने क्या है। यूक्रेन के एक जो भारत में जो राजनयिक थे उन्होंने भी कहा था कि मुझे और नेता के बारे में तो पता नहीं है, लेकिन मुझे इतना पता है कि दुनिया में इस वक्त सबसे प्रभावशाली जो है वो नरेंद्र मोदी है और उनके कहने पर ये युद्ध रोका जा सकता है। तो उन्होंने भी विनती की है कि प्लीज इसमें इंटरफेयर करें और यूक्रेन रूस के युद्ध को रोकने की कोशिश करें। मैं ये वीडियो इसलिए बना रहा हूं क्योंकि देखिए आपका अंदर का पॉलिटिक्स जो चल रहा है वो ठीक है, बात अलग है, लेकिन ये भी तो सोचो कि भारत की दुनिया के सामने कितनी छवि है, कितनी इज्जत है। आए दिन आप बोलते रहते हो कि प्रधानमंत्री चोर है, फलाना ये है। अरे भाई तुमको वोटों से जीतना है, इलेक्शन जीतना है, राजनीति करनी है, धर्म को फोड़ रहे हो आप, मतलब आप कुछ भी बोल दे रहे हो, दुनिया क्या बोल रही है और आप खुद क्या बोल रहे हो, बात गलत है। इतने पढ़े लिखे लोग हो आप। अभी वो एक भाई साहब आए हैं वहाँ जेएनयू से आए हैं और घुस गए पॉलिटिक्स में, और वो भी आए दिन मुझे तो इतना बुरा लगता है, क्या करें अब हम छोटे से आदमी हैं, कुछ बोल नहीं पाते हैं। तो ऐसी बात ठीक नहीं है। ऐसे है ना, कम से कम प्रधानमंत्री को तो छोड़ना चाहिए यार। ये तो देख लो कि दुनिया में उनका क्या सम्मान है। एक कश्मीर का मुद्दा था, हमारे पंडित जवाहरलाल नेहरू को वापस कर दिया था, और आज देखिए दूसरे देशों के मुद्दे में भारत को जब दुनिया कुछ भी नहीं कर पा रही है तो भारत को रिक्वेस्ट की जा रही है कि आप इंटरफेयर करें, पुतिन को समझाने की कोशिश करें, राष्ट्रपति को समझाने की कोशिश करें और युद्ध को तुरंत रोकने की कोशिश करें। तो इतनी इज्जत भारत की है तो क्या वहां पर से भी भारत को वोट थोड़े आते हैं? कहीं अमेरिका से वोट आता है क्या, इंग्लैंड से वोट आता है क्या? कम से कम ये तो समझो, आप हिंदुस्तान में ही अपने ही आपको इसीलिए तो किसी ने कहा था कि भारत एक केकड़ों की बाल्टी की तरह है। एक केकड़ा अगर ऊपर चढ़ने की कोशिश करता है तो नीचे जो है, जो चढ़ नहीं पा रहे वो उसकी टांगे खींचने की कोशिश करते हैं, उसको भी चढ़ने नहीं देते हैं। और इसीलिए सारे के सारे केकड़े जिसमें विद्वान भी है और बेकार भी है, वो एक ही बकेट में अपनी जिंदगी तबाह कर रहे हैं, अपना समय व्यतीत कर रहे हैं। तो किसी ने सही कहा। तो ये है भाई आ, कम से कम देखो यार दुनिया में कितनी इज्जत है भारत की हो रही है, और उसके बाद में फिर आप ऐसे बोल रहे हो कि मोदी जी ऐसे है, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, क्या किया। तो उन्होंने किया इसलिए उनकी इज्जत है, और आप लोगों ने नहीं किया इसलिए आपको लोग मेरे जैसे लोग जूते मारते हैं। और दूसरी बात यह है कि मैं ये इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि हमारे जो प्रधानमंत्री सबसे श्रेष्ठ है, हमें वक्त कह रहा है कि तुम कहो मोदी तुझे सलाम, हम खुद नहीं कह रहे हैं भाई, वक्त ही ऐसा है, ये वक्त खुद कह रहा है कि आप कहो भाई साहब, आप कहो मोदी तुझे सलाम। तो इस बात को समझो। ये चीज मेरी एक छोटी सी मेरी जो भावना थी, आ, मेरा कोई मतलब नहीं था कोई चीज जैसे सोशल मीडिया पे ये कहने का, लेकिन मेरी एक मन की भावना थी और मैंने व्यक्त की, और मैं इस भावना को रिकॉर्ड करना चाह रहा था। अगर आपको ये भावना अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और इंफॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, नमस्कार, टेक केयर।